आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दिए गए कूलाम बल की क्रिया में किसी इलेक्ट्रॉन का त्वरण जो है वो दो दशमलव पाँच गुना दस की घात में बाईस मीटर प्रति सेकंड की घात दो है, ठीक है। तो समान बल की क्रिया में किसी प्रोटॉन के त्वरण का परिमाण लगभग क्या होगा ये हमको बताना है। और समान बल की क्रिया में ही प्रोटॉन के त्वरण का परिमाण हमको विकल्प में भिन्न भिन्न मान के रूप में दिया हुआ है। मात्रक जो है वो मीटर प्रति सेकंड की घात दो यानी कि एसआई मात्रक में दिया गया है। तो बताना है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प जो है वो त्वरण का सही परिमाण दर्शा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया प्रश्न में जो है वो कूलामीय बल F के कारण इलेक्ट्रॉन का त्वरण निकालना है हमको। तो ए ई का मान हमको दिया हुआ है जो क्या होगा, F बटे में एम ई, यानी कि लगने वाला जो बल है बटे में जो द्रव्यमान होगा इलेक्ट्रॉन का वो, या फिर प्रोटॉन का द्रव्यमान वो, ठीक है। तो यहाँ पर एम ई जो है वो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, क्योंकि हमको इलेक्ट्रॉन का त्वरण दिया गया है तो इलेक्ट्रॉन के त्वरण के लिए द्रव्यमान भी इलेक्ट्रॉन करेगा, क्योंकि दोस्तों हम क्या जानते हैं यांत्रिकी से कि F बराबर एम ए, मतलब बल जो होता है वो द्रव्यमान गुना त्वरण के बराबर होता है, ठीक है। द्रव्यमान में यदि कोई परिवर्तन ना हो तब की बात है ये, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से हमको चाहिए त्वरण, त्वरण चाहिए तो F बटे एम लिख सकते हैं, बस वही किया हमने, ए ई बराबर F बटे एम ई किया है। तो इससे ए ई का मान हमको दिया गया है, F का मान ज्ञात कर लेते हैं, एम ई का मान हमको पता है, ठीक है। तो ए ई का मान हमको जो दिया है उसके लिए F का मान ज्ञात करना है, तो F बराबर क्या हो जाएगा, ए ई गुना एम ई हो जाएगा, ठीक। इसको दे देते हैं हम समीकरण नंबर एक। अब उसके पश्चात दोस्तों यहाँ प्रोटॉन के त्वरण का परिमाण चाहिए, तो बल तो समान ही लग रहा है ना, समान बल की क्रिया है, ठीक। तो बल समान लग रहा है, इसका अर्थ क्या है कि F समान रहेगा, ठीक है। अब प्रोटॉन के लिए त्वरण ए पी ले लेते हैं, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान हमको एम पी लेना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों ये समीकरण एक में जो बल का मान है उसको इस समीकरण नंबर दो पे रख देंगे, ठीक है, या फिर दोनों के दाएं पक्ष की तुलना कर देंगे, समीकरण एक बराबर समीकरण दो, क्योंकि दोनों पर समान बल लग रहा है, ठीक है। तो ए ई गुना एम ई बराबर में क्या हो जाएगा, ए पी गुना में एम पी, ये हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, हम अनुपात ले सकते हैं, ए ई बटे में ए पी कर सकते हैं, या फिर ए पी बटे में ए ई कर देंगे, तो एम ई बटे में एम पी बराबर में क्या हो जाएगा, ए पी, यानी प्रोटॉन का त्वरण। और यहाँ ए ई पहले से था दोस्तों, तो ए ई को भी साथ में ही लिख देते हैं, वैसे भी तो गुना करना पड़ेगा, अनुपात नहीं लेके हम ए पी का मान ज्ञात करना है तो ए पी के रूप में लिख देते हैं, ठीक। तो ए पी बराबर क्या हो जाएगा, ए ई का मान, मतलब त्वरण इलेक्ट्रॉन का जो है वो हमको प्रश्न में दिया गया है दो दशमलव पाँच गुना दस की घात में बाईस, लिख देते हैं दो दशमलव पाँच गुना दस की घात में बाईस मीटर प्रति सेकंड की घात दो है, मतलब एसआई मात्रक में है, मात्रक परिवर्तन की आवश्यकता नहीं है, ठीक। अब उसके पश्चात यहाँ पर एम ई का मान देखें, मतलब इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान देखें, तो उसका मान हमको पता है कितना होता है, चलिए यहाँ लिख लेते हैं। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है नौ दशमलव एक गुना दस की घात में ऋण इकतीस किलोग्राम, ठीक। वैसे ही प्रोटॉन का द्रव्यमान अगर हम देखें एम पी, उसको भी लिख लेते हैं, उसका मान क्या होता है? एक दशमलव छः सात गुना दस की घात में ऋण सत्ताईस किलोग्राम। अब ये दोनों मान को हम इस सूत्र में रख देते हैं, ठीक है। क्या रखेंगे? नौ दशमलव एक गुना दस की घात में ऋण इकतीस और बटे में प्रोटॉन का द्रव्यमान रख देंगे तो वो क्या होता है? एक दशमलव छः सात गुना दस की घात में ऋण सत्ताईस, ठीक है। अब हल करते हैं आगे, तो ऋण सत्ताईस और ऋण इकतीस को हम काटेंगे दस की घात में, तो ऊपर क्या बच जाएगा? ऋण चार बच जाएगा, जो धन बाईस से कटेगा तो ऊपर में क्या हो जाएगा? ये अट्ठारह हो जाएगा, धन अट्ठारह दस की घात में, ठीक है। अब ए पी का मान कितना आ गया हमारे पास में? दो दशमलव पाँच गुना नौ दशमलव एक गुना दस की घात में धन अट्ठारह, ठीक। अब बटे में क्या है? अभी भी ऋण सत्ताईस तो कट गया, लेकिन एक दशमलव छः सात अभी भी बटे में है। अब दोस्तों दो दशमलव पाँच और नौ दशमलव एक का गुना करें तो बाईस दशमलव सात पाँच मान हमको प्राप्त होगा। गुने में अभी भी दस की घात में अट्ठारह है ही, ये धन में है, ठीक है। बटे में क्या है? एक दशमलव छः सात है, तो एक दशमलव छः सात से बाईस दशमलव सात पाँच को भाग देंगे तो ए पी का मान कितना आ जाएगा हमारे पास में? ए पी बराबर में आ जाएगा तेरह दशमलव छः दो और गुने में अभी भी दस की घात में अट्ठारह है, ठीक है। तो विकल्प में देख लेते हैं ये त्वरण का मान कितना दिया है, लगभग मान हमारे पास में है दस की घात में उन्नीस करके एक दशमलव पाँच, यही नज़दीकी मान है, तो यही हमारा सही मान होगा। या फिर इसको हम सीधे सीधे तेरह दशमलव छः दो को एक दशमलव तीन छः दो गुना दस की घात में उन्नीस लिख सकते हैं और एक दशमलव तीन छः दो को लगभग लगभग क्या लिख सकते हैं, एक दशमलव पाँच, दस की घात में क्या आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा, ठीक। मात्रक वही रहेगा, ये क्या रहेगा, मीटर प्रति सेकंड की घात में दो, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा, प्रोटॉन के लिए उसी समान बल के लिए त्वरण हो जाएगा दोस्तों। त्वरण का मान है एक दशमलव पाँच गुना दस की घात में उन्नीस मीटर प्रति सेकंड की घात में दो, जो कि हमको विकल्प क्रमांक सी के मान से मिलता जुलता दिख रहा है। अतः विकल्प क्रमांक सी जो है वो दिए गए प्रश्न का सही विकल्प हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।